Hello everyone, welcome to NEET पे जीत सीरीज। मैं हूं आदेश फ्रॉम LearnoHub, एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां आप पढ़ सकते हैं maths, physics, chemistry, biology absolutely for free, only at LearnoHub.com। तो बच्चों, हमारी आज की वीडियो हमारे chapter cell the unit of life का ही कंटिन्यूएशन वीडियो है, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं एक सेल के अंदर पाए जाने वाली सारी सेल ऑर्गेनल्स, उनके स्ट्रक्चर्स और उनके फंक्शंस को। सो, इसी के साथ हम अपने चैप्टर को भी कर देंगे finish. So without wasting much time, let's get started. तो चलिए बच्चों, बिगिन करते हैं with our next cell organelle which is the mitochondria. सभी की favourite cell organelle, majority of लोगों को यही याद रहती है। सो mitochondria, और इसको हम क्या बुलाते थे ये भी सबको याद होगा। सो, इसे हम बुलाते हैं the power house of the cell, right. और इस सेल ऑर्गेनल की डिस्कवरी का क्रेडिट जाता है टू कॉलिकर। कॉलिकर ने इस Mitochondria को पहली बार डिस्कवर किया था in the flight muscles of the insects. तो इंसेक्ट्स की जो फ्लाइट मसल्स होती हैं उसमें इसकी डिस्कवरी की थी कॉलिकर ने। और ये जो टर्म Mitochondria है ये कॉइन किया था कार्ल बेंडा ने। So this term was given by Carl Benda. Okay, I hope this is clear. अगर हम बात करें Mitochondria के शेप की, तो टिपिकली एक Mitochondria आपको सॉसेज शेप नजर आता है या फिर एक सिलेंड्रिकल शेप में। सो, क्या होता है सॉसेज, I hope आप सभी जानते होंगे। तो सॉसेज बेसिकली एक फूड आइटम है जहां पर मिन्स्ड मीट को you know cylindrical form में प्रेजेंट किया जाता है, समथिंग लाइक this. कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है एक सॉसेज, एंड लगभग इसी शेप में ही आपको एक Mitochondria भी देखने को मिलेगी। ठीक है, अगर बात की जाए इसके साइज की, तो Mitochondria का जो साइज है उसमें इसकी जो लेंथ होगी that will be around 1 to 4.1 micrometers. तो देखिए, अगर मैं ये Mitochondria को रिप्रेजेंट कर रहा हूं तो देखिए यहां पर इसकी जो लेंथ होगी, this length would be from 1 to 4.1 micrometers. ठीक है, और अगर इसके डायमीटर की बात की जाए तो ये जो डायमीटर आएगा इसका, that will be around 0.2 to 1 micrometer. या अगर इसका एवरेज ले लिया जाए तो एवरेज इसका आएगा अबाउट 0.5 माइक्रोमीटर्स। तो this is all about the size of the mitochondria. ठीक है, और ये जो Mitochondria है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये कहलाता है एक सेमी ऑटोनॉमस सेल ऑर्गेनेल।
यानी कि ये एक ऐसा सेल ऑर्गेनल है जो कि हाफ इंडिपेंडेंट है, because semi means होता है हाफ और ऑटोनोमस मीन्स इंडिपेंडेंट। यानी कि इस Mitochondria की फंक्शनिंग को रेगुलेट करने के लिए जितने भी प्रोटीन रिक्वायर्ड हैं उनके हाफ प्रोटीन्स ये खुद सिंथेसाइज कर सकता है, because इस सेल ऑर्गेनल के पास खुद का डीएनए प्रेजेंट होता है और Ribosomes भी। तो ये वो प्रोटीन्स खुद सिंथेसाइज करके अपनी ऑलमोस्ट हाफ एक्टिविटीज को रेगुलेट कर सकते हैं, and that is why they are called semi autonomous organelle. ठीक है, एंड Mitochondria जो है वो सेल्फ रेप्लिकेटिंग भी है because वो अपनी खुद कॉपी बना सकते हैं। So they divide and they divide by fission. तो यानी कि ये अपने जो जितना भी कंटेंट है इनके अंदर उसको डुप्लीकेट करके स्प्लिट कर जाते हैं into two Mitochondria. So they divide by fission. I hope all these things regarding the Mitochondria is very clear. आइए अब हम इसके स्ट्रक्चर को डिटेल में स्टडी करते हैं। तो आइए बच्चों अब हम डिस्कस करते हैं द स्ट्रक्चर ऑफ Mitochondria. तो Mitochondria बेसिकली एक double membrane bound cell organelle है, यानी कि ये एक ऐसी सेल ऑर्गेनल है जिसको बाउंड करके रखती हैं दो मेम्ब्रेन्स, राइट। तो there are going to be two membranes जो इसके अंदर की स्पेस यानी कि इसके लूमन को दो एक्वस कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर देती हैं। एक्वस कंपार्टमेंट्स यानी कि यहाँ पर जो फ्लूइड फिल्ड होगा that will be watery, ठीक है। सो आपको अगर मैं रिप्रेजेंट करने की कोशिश करूँ तो देखिए यहाँ पर ये आपको, आपको आउटर मेम्ब्रेन नजर आ रही है जो कि यहाँ पर डार्क रेड कलर से रिप्रेजेंट की गई है। So this is the outer membrane. और आप यहाँ पर स्किन कलर या क्रीमिश कलर में देखिए आपको एक और मेम्ब्रेन जो कि हाईली इनफोल्डेड है, ये मेम्ब्रेन भी नजर आ रही है। सो ये रेड वाली रिप्रेजेंट कर रही है दी आउटर मेम्ब्रेन और ये जो क्रीमिश कलर में आपको मेम्ब्रेन इनफोल्डेड नजर आ रही है that is the inner membrane, ठीक है। सो दो मेम्ब्रेन्स आपको नजर आई। तो देखिए मैं यहाँ पर इसको रिप्रेजेंट कर देता हूँ। सपोज अगर ये एक सेल ऑर्गेनल है दैट इज Mitochondria एंड ये इसकी हो गई आउटर मेम्ब्रेन, ओके। देन इसकी जो इनर मेम्ब्रेन है वो देखिए हाईली ऐसे इनफोल्डेड है, so this is the inner membrane, ठीक है। सो ये मेंशनिंग कर दी मैंने इनर मेम्ब्रेन की। अब आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस एम्प्टी पड़ी है that is the outer compartment. So this is the outer compartment और इसको हम एक और नाम से बुला सकते हैं, we can even call it inter membrane space, ठीक है, ओके। एंड अगर आप देखेंगे इनर मेम्ब्रेन के अंदर की जो स्पेस है that is going to be called the inner compartment, Okay, so this is how आप देखेंगे ये जो दो मेम्ब्रेन है वो Mitochondria की जो स्पेस है या लूमन है उसको दो कंपार्टमेंट्स में डिवाइड कर रही है, ठीक है। और दोनों ही मेम्ब्रेन्स में आपको उनके स्पेसिफिक एंजाइम्स देखने को मिलेंगे जो कि Mitochondria की जो भी रिक्वायर्ड फंक्शनिंग है उसको रेगुलेट करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। So this is about the membranes. अब हम एक एक करके इन मेम्ब्रेन्स को भी डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। तो देखिए जो आउटर मेम्ब्रेन आपको देखने को मिल रही है ना, this outer membrane is smooth, continuous and इसमें आपको कुछ प्रोटीन्स के चैनल देखने को मिलेंगे which are called the porins, ठीक है। तो देखिए अगर आप यहां पर इस फिगर में देखेंगे तो देखिए आउटर मेम्ब्रेन कैसी कंटिन्यूअस है, ये इनफोल्डेड नहीं है बल्कि इनर वाली मेम्ब्रेन जो है वो अंदर की तरफ फोल्डेड है। सो आउटर मेम्ब्रेन तो देखिए कंटिन्यूअस है ना, okay, and it is smooth also. और इस पे आपको नजर आते हैं कुछ ओपनिंग्स या pore like structures which are basically the protein openings, तो दे आर कॉल्ड पोरिन्स। और इन पोरिन्स के थ्रू जो भी बायोमोलिक्यूल्स हैं उनके जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट्स होती हैं, फॉर एग्जांपल कार्बोहाइड्रेट की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होगी वुड बी द मोनोसैकेराइड्स, या फिर प्रोटीन्स की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट्स होती हैं the amino acids, fatty acids of the fats, वो सभी इनको क्रॉस कर सकते हैं। That means they allow small molecules to pass through them. Okay, so this is how the functioning of the outer membrane plays an important role. Okay, तो आइए बच्चों अब हम डिस्कस करते हैं about the inner membrane of the mitochondria. So mitochondria की जो इनर मेम्ब्रेन है वो फोल्डेड होती है इनटू फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन से भी पहले भी बताया था कि इनर मेम्ब्रेन में देखिए आपको कैसे इनफोल्ड्स नजर आ रही हैं। ये जो इनफोल्डिंग्स हैं वी कॉल देम क्रिस्टे। और क्रिस्टे क्या करते हैं? क्रिस्टे बेसिकली इंक्रीज कर रहे हैं the surface area of the inner membrane. तो सरफेस एरिया बढ़ जाएगा तो Mitochondria का जो चीफ फंक्शन है that is cellular respiration, वो भी इंक्रीज हो जाएगा many folds. Okay, so this is basically their function. और अगर मैं इस क्रिस्टे को भी एनलार्ज करके आपको दिखाऊं तो देखिए ये जा रही है the outer membrane of the mitochondria और ये है इनर मेम्ब्रेन जो कि देखिए इनफोल्डेड है into this you know crystal like structure, ठीक है, या फिर इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में। तो ये जो क्रिस्टा है इस पे आपको कुछ you know knob like structures ऐसे अरेंज नजर आ रहे हैं। ये जो नॉब लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं वो अगर मैं आपको एनलार्ज करके बताऊं तो देखिए वो कुछ ऐसा अपीयर होगा। तो इस एंटायर पार्टिकल में आप देखोगे आपको एक बेस पीस नजर आएगा जो कि एम्बेडेड होता है in the inner membrane only. तो यानी कि इनर मेम्ब्रेन के अंदर ही ये एम्बेडेड होगा। तो ये जो पीस है it is inside the inner membrane, ठीक है। और इस बेस पीस को हम बुलाते हैं एफ नॉट पार्टिकल, ठीक है। देन अगर आप देखेंगे तो इसके ऊपर आपको अरेंज नजर आएगा एक स्टॉक जो कि एंड करता है इनटू अ ग्लोब्यूलर और स्फेरिकल हेड जिसे हम बुलाते हैं एफ वन पार्टिकल। सो इसीलिए इस एंटायर पार्टिकल को हम बुलाते हैं F naught F one particle, और इसको एक और नाम से हम बुलाते हैं, we even call it oxysomes.
ओके, तो ये F naught F one particle आपको एंटायरली लाइन करते हुए नजर आएंगे the crista of this inner membrane. ठीक है, तो देखिए इन पार्टिकल को हम एक और नाम से भी बुलाते हैं, we even call them phosphorylating particles. तो फॉस्फोराइलेटिंग पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, तो बेसिकली आप देखोगे ये जो हेड वाला रीजन है ना, ये हेड रीजन में आपको ऐसी एक्टिविटी देखने को मिलती है जो कि एटीपी का सिंथेसिस करती है। तो एटीपी जिसको कि आप जानते हो as the energy currency of your body और the cell, right. सो ये क्या करेगी, एक एडीपी मॉलिक्यूल में एक इनऑर्गेनिक फॉस्फेट का एडिशन करके एक एटीपी यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट नाम का मॉलिक्यूल सिंथेसाइज करती है जो कि स्टोर करता है the energy of the cell. So that is why they are also called as the phosphorylating particles. So I hope inner membrane से रिलेटेड ये सारी इंफॉर्मेशन भी आपको अच्छे से समझ आई होगी। तो बच्चों जो इनर मेम्ब्रेन होती है Mitochondria की, वो एनक्लोज करती थी एक स्पेस को जिसे हम बुलाते थे द इनर कंपार्टमेंट, राइट। और इस इनर कंपार्टमेंट में आपको एक dense homogeneous substance filled up नजर आएगा और उस dense homogeneous filled up substance को हम बुलाते हैं दी मैट्रिक्स। ओके, तो देखिए यहां पर आपको ये नजर आ रहे हैं दी इनर मेम्ब्रेन की you know infoldings. Okay, so ये जो इनफोल्डिंग्स हैं इसके अंदर आपको जो स्पेस नजर आ रही है जो कि यहाँ पर डार्क ग्रीन कलर से रिप्रेजेंट की गई है, सो ये जो स्पेस आपको नजर आ रही है, this space is called the matrix. So this is the matrix. Okay, the space inside the inner membrane. Okay, और यहां पर ये जो डेंस सब्सटेंस फिल्ड अप है that is representing matrix ना, इसमें आपको बहुत सारे चीजें देखने को मिलती हैं। कौन-कौन सी हैं वो चीजें, आइए देखते हैं। आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले तो एक सिंगल सर्कुलर डीएनए मॉलिक्यूल। तो यानी कि यहां पर मैंने आपको बोला था ना Mitochondria के पास खुद के डीएनए प्रेजेंट है, it means it has single circular DNA molecule जो कि यहां पर मेंशन्ड होगा, राइट। देन वी हैव कुछ फ्यू आरएनए मॉलिक्यूल्स, तो आपको यहां पर आपको कुछ नंबर ऑफ आरएनए मॉलिक्यूल्स भी देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ आपको देखने को मिलेंगे Ribosomes. ओके, तो राइबोसोम जिन्हें हम प्रोटीन फैक्ट्रीज कहते हैं वो भी यहाँ प्रेजेंट हैं। बट रिमेंबर वो जो आपको राइबोसोम देखने को मिलते हैं inside the mitochondria they are seventy S type. तो आप बोलेंगे कि यहाँ पर seventy S type of ribosomes कैसे देखने को मिलते हैं, तो ये एक एक्सेप्शनल केस है जो कि Mitochondria और साथ ही साथ हम आगे जिसको डील करने वाले हैं that is chloroplast, इन दोनों के अंदर आपको देखने को मिलते हैं seventy S type of ribosomes जो कि कैरेक्टरिस्टिक होते थे of a prokaryotic cell. But आप जानते हैं Mitochondria सेंस एक मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल है, वो प्रेजेंट होती है इन द यूकैरियोट्स। तो यूकैरियोटिक सेल के अंदर होने के बावजूद भी they possess seventy S type of ribosome. Okay, so ये एक्सेप्शनल केस है। तो seventy S type of ribosome यहाँ देखने को मिल रहे हैं जो दो लार्जर और स्मॉलर सब यूनिट से मिलकर बनता था ना। लार्जर सब यूनिट सेवेंटी एस में होती थी fifty S type and the smaller sub unit was thirty S type. So वो आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। और यहाँ पर जितने भी you know components required होते हैं for protein synthesis, they are also going to be present. तो यहाँ पर आपको Ribosomes भी नजर आने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर कुछ डॉटेड स्ट्रक्चर्स जो आपको नजर आ रहे हैं, they are going to represent the Ribosomes. Okay, and अगर आप देखेंगे तो ये आउटर मेम्ब्रेन पे यहाँ पर पोरेंस नाम के आपको ऐसे पोर्स भी नजर आ रहे हैं, जिनके थ्रू मैंने बताया था सब्सटेंसेस इजीली अंदर जा सकते हैं। ठीक है, so this is all that the matrix possess. अगर हम बात करें फंक्शंस की फाइनली ऑफ द Mitochondria, तो very simple for all of you. ये साइट होती है of the aerobic respiration, because ये क्या कर रही है, ये फूड को जो कि यूजुअली कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में होता है एज ग्लूकोज, उसको कंप्लीटली ऑक्सीडाइज कर देती है to release carbon dioxide and water, और जो एनर्जी रिलीज होती है इस ऑक्सीडेशन प्रोसेस में उसको स्टोर करके रखती है in the form of ATP. So that is why they are also called as the power house of a cell. So all these things related to mitochondria is I hope very very clear to all of you. तो चलिए बच्चों बिगिन करते हैं with our next type of cell organelle which is the plastids. तो Plastids बेसिकली एक ऐसी सेल ऑर्गेनल है जो कि आपको सिर्फ प्लांट्स में देखने को मिलती है, यानी कि प्लांट सेल्स में देखने को मिलती है, और किंगडम प्रोटिस्टा के एक ग्रुप जिन्हें हम कहते हैं यूग्लिनॉइड्स, ओके, उनमें भी आपको प्लास्टिड देखने को मिलेंगी। तो बेसिकली ये एक ऐसी सेल ऑर्गेनल है जिनके पास प्रेजेंट होती हैं पिगमेंट्स, तो they are pigment bearing cell organelles. ठीक है, एंड बेस्ड अपॉन की कौन सी पिगमेंट उनमें प्रेजेंट है, Plastids तीन कैटेगरीज में डिवाइड की जाती हैं। सो, पहली टाइप की जो प्लास्टिड है वो पोजेस करती है ग्रीन कलर की pigment and hence they appear green, right. So इसीलिए इस टाइप की प्लास्टिड को हम बुलाते हैं the chloroplast, because chloro word को तो आप सभी रिलेट कर लेते हैं with the green colour, right. Then we have the coloured plastids, यानी कि यहाँ पर आपको कलरफुल पिगमेंट देखने को मिलती हैं जो कि फ्लावर्स एंड फ्रूट्स को डिफरेंट डिफरेंट कलर्स देती हैं। We call them the chromoplast, because chromo word का मतलब या क्रोमा वर्ड का मतलब होता है कलर, ओके। तो ऐसी प्लास्टिड जिनके पास कलर्ड पिगमेंट देखने को मिलेंगी, we call them chromoplast. और कुछ ऐसी भी पिगमेंट्स आपको देखने को मिलती हैं which are colourless. सो आपको यहाँ पर ऐसी Plastids देखने को मिल रही हैं, they are called the leucoplast. So I hope ये broad categories of the plastids is very clear. अब हम एक एक करके इन सारी कैटेगरीज ऑफ द Plastids को डिटेल में स्टडी करते हैं। तो आइए बच्चों बिगिन करते हैं विद द फर्स्ट प्लास्टिड जो कि है the green plastid called chloroplasts. तो क्लोरोप्लास्ट बेसिकली ग्रीन अपीयर इसलिए होती है because वहां पर आपको डोमिनेंस देखने को मिलती है of the green pigment called chlorophyll. ठीक है, और साथ ही साथ एक और पिगमेंट आपको देखने को मिलती है which is yellowish orange in colour called the carotenoids. तो ये दोनों पिगमेंट जो आपको नजर आ रही हैं, they both are fat soluble.
Okay, और यहीं पर मैं आपको एक रेफरेंस दे देता हूं of a pigment called anthocyanin. So we are diverging from the topic for a moment. एक पिगमेंट है जिसका नाम है एंथोसाइनिन। ये पिगमेंट आपको एक्चुअली ये वाटर सॉल्युबल पिगमेंट है, so this is water soluble, और ये आपको देखने को मिलती है इन द वैक्यूल्स। सो मैं इसको वहां वैक्यूल्स वाले पोर्शन में मेंशन करना भूल गया था, तो that is why मैंने यहाँ पर इसको रेफरेंस कर दिया है कि एंथोसाइनिन जो कि वाटर सॉल्युबल पिगमेंट है that is seen in vacuole. यहाँ पर जो आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर पिगमेंट देखने को मिलेंगी, they are not going to be water soluble, they are going to be fat soluble, and वो है क्लोरोफिल एंड कैरोटिनॉइड्स। और ये जो दो पिगमेंट्स आपको देखने को मिल रही हैं that is chlorophyll and carotenoids, ये ट्रैप करती हैं सोलर एनर्जी को, ओके, और उस सोलर एनर्जी को कन्वर्ट करती हैं into the chemical energy of the food, और ये सब कुछ होता है by the process called the photosynthesis. तो बेसिकली अब आप इनका you know location का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेनली आपको ये प्लास्टिड देखने को मिलेंगी in the mesophyll cells of the leaves. तो लीव्स आप जानते हैं they are the organs या प्रिंसिपल ऑर्गन्स जहां पर फोटोसिंथेसिस होती है ना, तो उनमें आपको जो ग्राउंड टिश्यू नजर आता था that is the mesophyll cells, जो कि पैरेन्काइमेटस होता था। याद कीजिए मैंने आपको एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में स्ट्रक्चर ऑफ लीफ पढ़ाया है, तो वहां पर मैंने आपको बोला था जो मीसोफिल सेल्स का रीजन है वो पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं जो कि परफॉर्म करते हैं photosynthesis. That means they are going to possess these chloroplast. तो अगर लीफ का सेक्शन आप यहां भी देख सकते हैं तो आप देखिए यहां पर ये जो ग्राउंड टिश्यू नजर आ रहा है ना, these are the mesophyll cells, okay. और इनके अंदर देखिए आपको ऐसे डॉटेड स्ट्रक्चर्स में ये जो रिप्रेजेंट किए जा रहे हैं they are nothing but the chloroplast, okay. तो यहाँ पर आपको सेवरल क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलती हैं और क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा सा आपको नजर आएगा। अभी इसका स्ट्रक्चर हम डिटेल में स्टडी भी करेंगे आने वाली स्लाइड्स में। सो, अगर इनके शेप की बात की जाए तो शेप आपको लेंस शेप भी नजर आ सकता है, okay, something like this, okay. आपको ओवल भी नजर आ सकती हैं, स्फेरिकल भी नजर आ सकती हैं, डिस्कॉइड भी नजर आ सकती हैं, एंड साथ ही साथ रिबन शेप्ड भी नजर आती हैं क्लोरोप्लास्ट। तो रिबन शेप्ड क्लोरोप्लास्ट आपको देखने को मिलता था in case of a green alga called spirogyra, याद है आप सभी को? सो, वहां पर आपको क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलेंगे which is the ribbon shape. अगर बात की जाए साइज की तो साइज वेरिएबल है, लेकिन अगर हम एक जनरलाइज ले सकते हैं साइज को तो लेंथ इनका लगभग होगा 5 टू 10 माइक्रोमीटर्स। तो यहाँ अगर इनकी लेंथ की बात की जाए तो this is going to be 5 to 10 micrometers. And अगर इनकी विड्थ की बात की जाए तो this width is going to be nearly 2 to 4 micrometers. So their length and breadth आपको जो एवरेज लेंथ एंड ब्रेथ देखने को मिलेगी इन अ नॉर्मल क्लोरोप्लास्ट वो ये होगी, बट यूजुअली वो वेरी भी कर सकती है। एंड अगर नंबर की बात की जाए that is also variable. कुछ सेल्स ऐसे ही हैं जहां पर आपको एक ही क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलेगा। For example you have Chlamydomonas जो कि ग्रीन एल्गा है, याद है? तो इस क्लेमाइडोमोनास में आपको देखने को मिलता है ओनली वन क्लोरोप्लास्ट, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्लोरोप्लास्ट आपको देखने को मिलेगा। वाइल अगर आप मीजोफिल सेल्स की बात करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे क्लोरोप्लास्ट देखने को मिल सकते हैं जो कि 20 टू 40 वेरी कर सकते हैं। So the number could vary according to the structures they are present in. Okay, so चलिए बच्चों, now it is time that we discuss the internal structure of chloroplast. तो क्लोरोप्लास्ट का जो अगर इंटरनल स्ट्रक्चर आप देखते हैं तो सबसे पहले आपको नजर आती हैं दो मेम्ब्रेन्स। That means ये सेल ऑर्गेनेल भी Mitochondria की तरह ही डबल मेम्ब्रेन बाउंड है। सो, इसके पास आपको देखने को मिलेगी एक आउटर मेम्ब्रेन एंड एक इनर मेम्ब्रेन, ठीक है। और इन आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच में जो स्पेस होती है we call it inter membrane space. Okay, so outer और इनर मेम्ब्रेन सेपरेटेड होती हैं by the space called the inter membrane space, ठीक है। और इस इनर मेम्ब्रेन की खासियत और है कि ये रिलेटिवली लेस परमिएबल है, okay, than the outer membrane. So ये आपको थोड़ी सी कम परमिएबिलिटी शो करती हुई नजर आएगी then the outer one. अब बात की जाए इस इनर मेम्ब्रेन के अंदर की स्पेस की, तो ये जो इनर मेम्ब्रेन है ना, उसके अंदर की जो स्पेस होती है that is called stroma, ठीक है। और इस स्ट्रोमा में आपको फिल्ड नजर आता है एक प्रोटीनेशियस मैट्रिक्स। तो देखिए यहां पर आपको ये आउटर मेम्ब्रेन नजर आ रही है और ये है inner membrane. So inner membrane के अंदर आपको ये जो you know greyish colour में या फिर लाइट ब्लू कलर में नजर आ रहा है the space which is called the stroma. तो स्ट्रोमा बेसिकली रिप्रेजेंट कर रहा है एक ऐसा रीजन जो कि इनर मेम्ब्रेन से बाउंड है और यहाँ पर फिल्ड होता है एक प्रोटीनेशियस कॉम्प्लेक्स जिसे हम बुलाते हैं the matrix. और इस मैट्रिक्स में आपको सेवरल एंजाइम देखने को मिलेंगे जो कि कार्बोहाइड्रेट्स एंड प्रोटीन के सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो आगे जब हम लोग फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट्स वाला चैप्टर टेकअप करेंगे, I will tell you that यहाँ स्ट्रोमा जो है वो एक्चुअली साइट होता है ऑफ द डार्क रिएक्शन, जो कि एक फेज होता है of the photosynthesis. Okay, so ये भी आप याद रखिएगा कि यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए आपको सेवरल एंजाइम्स देखने को मिलेंगे। ओके, और साथ ही साथ एक इंपॉर्टेंट फीचर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है from examination point of view, that यहाँ पर आपको कुछ double standard circular DNA molecule देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ Ribosomes भी, और वो Ribosomes भी Mitochondria के Ribosomes की तरह सेवेंटी एस टाइप हैं। That means ये भी प्रोकैरियोटिक Ribosomes को रिजेंबल कर रहे हैं इन देयर कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। और डबल स्टैंडर्ड डीएनए का होना और Ribosomes का होना क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि इनके पास प्रोटीन सिंथेसाइजिंग मशीनरी प्रेजेंट है। इसका मतलब ये भी अपनी you know half dependence को एक तरह से कट ऑफ कर देते हैं फ्रॉम द न्यूक्लियर डीएनए। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो भी प्रोटीन्स रिक्वायर्ड हैं इनके प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए, वो आधे से ज़्यादा ये खुद सिंथेसाइज कर सकते हैं। That means mitochondria की तरह क्लोरोप्लास्ट भी होते हैं the semi autonomous cell organelle. तो do remember कि क्लोरोप्लास्ट भी क्या है, they are also semi autonomous. So they are semi autonomous cell organelles. So remember, I hope this is clear. So all these things regarding the first two structures, that is the membrane and the stroma of the chloroplast, I hope it is clear. तो आइए बच्चों, अब हम देखते हैं the next structure जो कि आपको देखने को मिलेगा इनसाइड द स्ट्रोमा। तो स्ट्रोमा के अंदर, यानी कि वो जो स्पेस आपको एनक्लोज नजर आ रही थी ना बाय the inner membrane, उस स्पेस के अंदर आपको नजर आते हैं कुछ स्ट्रक्चर्स कॉल्ड दी थाइलाकॉइड्स। तो थाइलाकॉइड्स क्या है भाई? थाइलाकॉइड्स आपको कुछ फ्लैटेंड मेम्ब्रेनस सैक्स नजर आते हैं जो कि इस स्ट्रोमा में प्रेजेंट होंगे। ओके, तो the space जो कि आपको नजर आ रही है, तो देखिए यहाँ पर आपको ये इनर मेम्ब्रेन से बाउंड जो स्ट्रोमा नजर आ रहा है ना, इस स्ट्रोमा में आपको देखने को मिलेंगे कुछ ऐसे फ्लैटेंड सैक लाइक स्ट्रक्चर्स। इन फ्लैटेंड सैक लाइक स्ट्रक्चर्स को हम बुलाते हैं थाइलाकॉइड। और ये जो थाइलाकॉइड्स है ना, ये एक दूसरे के ऊपर स्टैक्ड होते हैं, जैसे कि हमने बहुत सारे कॉइन्स को एक दूसरे के ऊपर पाइल अप कर रखा हो। So this entire structure of you know entire compilation of these thylakoids represents a granum. So granum जो है वो इस स्टैक ऑफ थाइलाकॉइड्स को कहते हैं। So singular word would be granum and plural would be grana, ठीक है। और ये जो ग्राना होते हैं ये प्रोसेस करते हैं बेसिकली इन थाइलाकॉइड्स के अंदर आपको देखने को मिलेगी the chlorophyll pigment. Okay, and ये जो डिफरेंट डिफरेंट ग्राना प्रेजेंट होते हैं इनसाइड this matrix, वो आपस में भी कनेक्टेड होते हैं by the structures called stroma lamellae और द फ्रेट्स, ठीक है। तो ये कुछ फ्लैटेंड मेम्ब्रेनस ट्यूब्यूल्स हैं जो कि कनेक्ट करके रखते हैं the thylakoids of different grana. तो देखिए यहाँ पर आपको इस ग्राना को, you know, इस ग्राना के एक थाइलाकॉइड को इस वाले ग्राना के एक थाइलाकॉइड से कनेक्ट करते हुए ये डिस्क शेप स्ट्रक्चर जो नजर आ रहा है, that is going to be called the stroma lamellae और दी फ्रेट्स। सो इसको हम फ्रेट्स भी बुलाते हैं। सो स्ट्रोमा लैमेले और फ्रेट्स क्या हैं? ये मेम्ब्रेनस ट्यूब्यूल्स हैं जो कि कनेक्ट कर रहे हैं the thylakoids of two different और more than one you know grana. So I hope all these things regarding the chloroplast is clear. And importantly अगर हम फंक्शन की बात करें क्लोरोप्लास्ट की, तो आप सिंपली याद रख सकते हैं they are the site of photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस की एक्चुअल जो प्लेस है that is going to be the chloroplast. I hope all these things regarding chloroplast is very very clear to all of you. तो आइए बच्चों, अब हम next two categories of the plastids को डिस्कस कर लेते हैं। One is the chromoplasts and the other is going to be the leucoplasts. So chromoplast से स्टार्ट करते हैं। क्रोमोप्लास्ट बेसिकली आपको पता ही है क्रोमा वर्ड से आता है, तो क्रोमा मतलब होता है कलर, तो यानी कि कलर्ड पिगमेंट्स कंटेनिंग Plastids हैं। तो यहाँ पर आपको जो पिगमेंट देखने को मिलेंगी they are going to be fat soluble carotenoid pigments. ठीक है, और कौन-कौन सी आपको कैरोटिनॉइड पिगमेंट देखने को मिल सकती हैं? You can find carotene pigment और साथ ही साथ xanthophylls. तो xanthophylls basically yellow colour की पिगमेंट्स है। ओके, because xantho word का you know अगर आप ओरिजिन देखेंगे that comes from the word xanthos, जिसका मतलब होता है yellow, and phylls means leaf. Okay, so yellow colour की जो पिगमेंट आपको देखने को मिलेगी that is xanthophyll, जो कि टाइप ऑफ कैरोटिनॉइड है, आपको क्रोमोप्लास्ट में देखने को मिलेगा। ओके, सो ये जो पिगमेंट्स हैं they are going to provide colours like yellow, orange and red colour to the flowers and fruits. ठीक है, तो बेसिकली क्रोमोप्लास्ट का काम है कलर देना। Then we have the next type of plastid which is called the leucoplast. So leucoplast जो है वो क्या है? ल्यूकोप्लास्ट कुछ कलरलेस Plastids हैं जो कि you know variable shape and size की आपको देखने को मिल सकती हैं और इनका काम होता है टू स्टोर द न्यूट्रिएंट्स। तो कौन सा न्यूट्रिएंट ये स्टोर कर रही हैं उसके बेस पे ल्यूकोप्लास्ट भी वेरियस कैटेगरीज में डिवाइड किए जा सकते हैं। तो देखिए कुछ ऐसी भी आपको ल्यूकोप्लास्ट देखने को मिलेंगी जो कि स्टार्च को स्टोर करते हैं अपने अंदर। तो ऐसे वाले ल्यूकोप्लास्ट को हम बुलाते हैं एमाइलोप्लास्ट। तो यानी कि स्टार्च को स्टोर करने वाले, यानी कि स्टार्च क्या है, it is a form of carbohydrate ना। सो ये कार्बोहाइड्रेट को स्टोर कर रही हैं as starch, we call them amyloplast. Then कुछ ऐसी भी आपको प्लास्टिड देखने को मिलेंगी जो कि ऑयल्स एंड फैट्स को अपने अंदर स्टोर करके रखती हैं, they are called elaioplast. Okay, and lastly कुछ ऐसे भी आपको प्लास्टिड देखने को मिलेंगे जो कि प्रोटीन्स को अंदर अपने स्टोर करके रखती हैं, so they are called the aleuroplast. So I hope all these various categories of the leucoplast are very very clear to each and every one of you. तो आइए बच्चों अब हम बिगिन करते हैं with our next cell organelle which is the ribosomes. Okay, तो Ribosomes की डिस्कवरी की थी जॉर्ज ई पैलेडे ने इन द ईयर 1953। तो ही sir George E Palade, and इसीलिए Ribosomes को हम एक और नाम से बुलाते हैं, that is the Palade particles. ठीक है, सो ये बेसिकली एक ऐसी सेल ऑर्गेनल है जो कि किसी मेम्ब्रेन से बाउंड नहीं होती है, एंड that is why ये आपको प्रोकैरियोट्स में भी देखने को मिलती थी, right. So they are non membrane bound structures जो कि होते हैं न्यूक्लियोप्रोटीनेशियस इन स्ट्रक्चर। ओके, तो देखिए न्यूक्लियोप्रोटीनेशियस वर्ड को अगर हम ब्रेक करें तो न्यूक्लियो वर्ड का मतलब होता है न्यूक्लिक एसिड एंड प्रोटीनेशियस मतलब यहाँ पर प्रोटीन। तो यानी कि ये दो कंपोनेंट से मिलकर बना है, न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से। कौन सा न्यूक्लिक एसिड यहाँ आपको देखने को मिलेगा? That is going to be ribonucleic acid, that is RNA. और आरएनए और प्रोटीन मिलके फॉर्म करेंगे the structure of the ribosome. Okay, और हर राइबोसोम अगर आप देखेंगे तो वो कंपोज होता है दो सब यूनिट से। तो एक सब यूनिट जो होती है वो लार्ज होती है और एक होती है स्मॉलर। तो याद रखिएगा एक राइबोसोम में आपको हमेशा दो सब यूनिट्स नजर आती हैं, that is the larger and the smaller sub unit. आइए वेरियस टाइप के Ribosomes को हम डिस्कस कर लेते हैं अपनी अपकमिंग स्लाइड में। तो आइए बच्चों देखते हैं कितने टाइप के Ribosomes आपको देखने को मिलेंगे। तो Ribosomes बेसिकली दो कैटेगरीज में डिवाइड किए जाते हैं, one is the eighty S type and the other is seventy S type.
तो 80S टाइप का जो राइबोसोम है वो आपको देखने को मिलता है इन केस ऑफ यूकैरियोट्स, जैसे कि पहले भी मैंने डिस्कस किया है, और 70S टाइप के Ribosomes आपको देखने को मिलते हैं in case of the prokaryotes. So S का यहाँ क्या मतलब है? एस बेसिकली होती है द स्वेडबर्ग्स यूनिट, जो कि स्टैंड करती है फॉर दी सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट। तो यानी कि ये बेसिकली आपको इनडायरेक्टली एक आइडिया देती है कि राइबोसोम का जो साइज और डेंसिटी है वो क्या है, ठीक है। तो S is the sedimentation coefficient, जो कि जिस यूनिट से नापी जाती है we call it the Svedberg's unit, ठीक है। सो, अगर बात की जाए इस 80S टाइप के राइबोसोम की, तो जैसा कि मैंने आपको Ribosomes के बारे में बताया है कि ये कंपोज होते हैं दो सब यूनिट से, यानी कि एक लार्जर सब यूनिट होगी और एक स्मॉलर सब यूनिट। तो जो लार्जर सब यूनिट होती है वो कहलाती है द 60S सब यूनिट, और एक स्मॉलर सब यूनिट जो आपको देखने को मिलेगी together would be called the 40S sub unit. यानी कि अगर एक 80S टाइप के राइबोसोम को मेरे को रिप्रेजेंट करना है तो देखिए यहाँ पर आपको जो स्मॉलर सब यूनिट है वो नजर आएगा of 40S type and the larger one would be the 60S type. So together they are going to form the 80S type of ribosome. Okay, while अगर हम 70S टाइप के राइबोसोम की बात करें तो यहाँ पर लार्जर सब यूनिट होती है 50S type and smaller one would be 30S type. यानी कि अगर मैं 70S टाइप के राइबोसोम को रिप्रेजेंट करूं तो अगर ये लार्जर सब यूनिट है, ये स्मॉलर सब यूनिट है, तो देखिए smaller sub unit would be 30S and larger one would be 50S. So this is going to represent a 70S type of ribosome. So I hope कितने वेरियस टाइप के जो आपको राइबोसोम देखने को मिलते हैं उनके कॉन्स्टिट्यूएंट सब यूनिट्स वो कैसे आपको देखने को मिलेंगे, ये सारी बातें आपको अच्छे से समझ आई हैं। तो आइए बच्चों बिगिन करते हैं with our next topic, that is the Cytoskeleton. तो Cytoskeleton जैसा कि नाम आपको बता रहा है, ये यहाँ पर हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स जो कि आपके सेल को एक स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करेगा, जैसे कि आपकी बॉडी का स्केलेटन आपकी बॉडी को एक स्ट्रक्चरल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है, राइट। तो ये रिस्पॉन्सिबल होंगे for maintaining the shape and size of the cell, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो स्ट्रक्चर्स यहाँ आपको देखने को मिलते हैं इन द Cytoskeleton, वो बनते हैं of long filamentous proteinaceous structures. तो यानी कि यहाँ पर आपको कुछ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे जो कि प्रोटीन से मिलके बने हैं और वो एंटायर साइटोप्लाज्म एक नेटवर्क बना रहे हैं। तो there is going to be a network of filamentous proteinaceous structures, ठीक है, जो कि साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है। और Cytoskeleton के तीन बेसिक कंपोनेंट्स हैं जो कि है microtubules, microfilaments and intermediate filaments. तो देखिए इस पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन में आप देखिए तो आपको समझ आएगा कि साइटोप्लाज्म के इस रीजन में आपको बहुत सारा you know structural framework provide किया जा रहा है बाय सर्टेन ट्यूब्यूल्स। तो आपको एक ट्यूब्यूल तो ये ग्रीन कलर का नजर आ रहा है, राइट, जो कि देखिए यहाँ पर इस तरीके से प्रेजेंट है।
ये जो स्ट्रक्चर्स आपको नजर आ रहे हैं they represent one component which is the microtubules, और ये बनते हैं of proteins called the tubulin proteins. Okay, then we have the next component which is, अगर आप यहाँ देखेंगे पर्पल स्ट्रक्चर्स, ओके, तो ये जो पर्पल स्ट्रक्चर्स आपको नजर आ रहे हैं they are the next component of your cytoskeleton which are called the microfilaments, और ये बनते हैं ऑफ द एक्टिन प्रोटीन्स। ठीक है, and lastly we have the third component of the cytoskeleton called the intermediate filament, जो कि यहाँ पर ये देखिए ब्रांच ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो they are going to form the third component called the intermediate filament. So I hope all these three components of the cytoskeleton is very clear. आइए इनकी फंक्शंस अब हम देख लेते हैं ऑफ द Cytoskeleton. तो आइए बच्चों अब हम डिस्कस कर लेते हैं the functions of the Cytoskeleton. तो Cytoskeleton बेसिकली तीन मेजर फंक्शन परफॉर्म करता है इन अ सेल। फर्स्टली ये किसी भी सेल के शेप को मेंटेन करता है, एंड then ये प्रोवाइड करता है support and motility to the cell. तो बेसिकली ये आपको कुछ ब्रॉडर कैटेगरीज ऑफ फंक्शन नजर आ रहे हैं of the Cytoskeleton. I hope all these things regarding Cytoskeleton is very very clear. Okay, तो आइए बच्चों डिस्कस करते हैं हमारा next topic that is Cilia and Flagella. तो Cilia एंड Flagella क्या होते हैं? ये कुछ हेयर लाइक आउटग्रोथ आपको नजर आती हैं from the cell membrane of a eukaryotic cell. तो किसी यूकैरियोटिक सेल की सेल मेम्ब्रेन से कुछ एक्सटेंशन नजर आएंगे hair like, they are going to represent Cilia and Flagella. और ये आपस में कैसे डिफरेंस हैं या डिफरेंशिएट होते हैं, तो उसको समझने के लिए आपको कुछ रिकॉल करने पड़ेंगे एग्जाम्पल्स जो कि पोजेस करते हैं इन स्ट्रक्चर्स को। तो एक यूकैरियोटिक सेल को रिप्रेजेंट कीजिए या रिकॉल करने की कोशिश कीजिए जो कि Cilia पोजेस करते थे। सो आपको याद आएगा द पैरामीशियम, राइट? तो जो कि क्या था, एक सीलिएटेड प्रोटोजोन था ना। तो अगर आप देखेंगे उसका स्ट्रक्चर तो आपको वो स्लिपर शेप्ड एनिमल क्यूल कहलाता था, याद है आप सभी को, क्योंकि it resembled like a slipper. Okay, so यहाँ पर ये जो पैरामीशियम है इसकी एंटायर बॉडी पे आपको कुछ हेयर लाइक आउटग्रोथ नजर आती हैं which are relatively shorter. तो ये जो हेयर लाइक आउटग्रोथ आपको नजर आती हैं they are representing nothing but the Cilia. Okay, तो this is in case of the paramecium. और अगर मैं आपको एक यूग्लिनॉइड का एग्जाम्पल दूं that is euglena, तो यूग्लिना में आप देखोगे कि आपको नजर आता है एक long thread like extension which is called Flagella. Okay, so अगर आप डिफरेंस को यहां पर नोट कर पा रहे हैं तो Cilia जो है they are going to be relatively shorter structures जो कि क्या करने वाले हैं, मूवमेंट ऑफ द सेल, यानी कि इस एंटायर पैरामीशियम के सेल के या तो मूवमेंट करवाएंगे या फिर सराउंडिंग में जो फ्लूइड फ्लो कर रहा है उसको मूव करने में हेल्प करेंगे, ठीक है। This is about cilia. While अगर हम बात करें Flagella की, तो Flagella जो है कंपैरेटिवली लॉन्गर स्ट्रक्चर्स हैं और ये सेल की मूवमेंट में हेल्प करते हैं। सो ये मोटिलिटी प्रोवाइड करते हैं टू the cell. Okay, और एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर मैं आपको बता दूं, क्योंकि आपने बैक्टीरियल Flagella भी पढ़ा है, तो वो प्रोकैरियोटिक Flagella है ना, तो प्रोकैरियोटिक Flagella जो है वो यूकैरियोटिक Flagella से स्ट्रक्चरली डिफरेंट होता है। So the flagella of prokaryotic structure और the cell is going to be structurally different from the eukaryotic cell. So ये बात भी आपको याद रखनी है। I hope that is clear. तो आइए बच्चों, अब हम डिस्कस करते हैं कुछ और points regarding the cilia and flagella. तो Cilia and Flagella का जो you know origin होता है वो एक ऐसी बॉडी से होता है या एक ऐसे स्ट्रक्चर से होता है जो कि बहुत सिमिलर होता है to the centriole. So they arise from a centriole like structure, और उस Centriole लाइक स्ट्रक्चर को हम बुलाते हैं the basal body. सो ये है the basal body जिससे कि एक Cilia या Flagella जो है वो अराइज करता है, और इसका स्ट्रक्चर बहुत सिमिलर होता है टू the Centriole जो कि हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो Centriole भी आपको पढ़ने को मिलेगा इन the Centrosome portion जो कि एक सेल ऑर्गेनेल को रिप्रेजेंट करता है। सो बेसल बॉडी से अराइज कर रहा है एक Cilia और Flagella, और इस बेसल बॉडी को हम एक और नाम से भी बुलाते हैं, we even call them kinetosomes. Okay, so kinetosomes या फिर जो बेसल बॉडीज हैं they are going to be the base of the cilia और Flagella. अब ये जो Cilia और Flagella का स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं, इसमें आपको ना एक सेंट्रल कोर रीजन नजर आ रहा है। Okay, so this is the central core region. ये सेंट्रल कोर रीजन देखेंगे अगर आप, तो जो साइटोस्केलेटल एलिमेंट्स हमने पढ़े थे ना, याद है आपको, माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट्स और इंटरमीडिएट फिलामेंट्स, उनमें से एक एलिमेंट that is microtubule से मिलकर बना हुआ है। तो यहां पर आपको you know कुछ माइक्रोट्यूब्यूल्स अलाइंड नजर आएंगे parallelly to the longitudinal axis of the flagella, यानी कि यह Cilia Flagella का सपोज अगर ये एक्सिस जा रहा है, ओके, सो इसमें आपको अराइज करते हुए नजर आ रहे हैं these microtubule जो कि पैरेलली रन कर रहे हैं to this longitudinal axis. Okay, so यहां पर ये जो सेंट्रल कोर रीजन नजर आ रहा है, we call it the axoneme. Okay, और ये एक्सोनीम सराउंडेड होता है बाय अ प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक है, तो this is how you आपको अरेंजमेंट देखने को मिलता है of the microtubules inside the cilia और Flagella. तो अगर आप इस ट्रांसवर्स सेक्शन को देखोगे इस Cilia या Flagella के, तो अगेन देखिए यहाँ पर इस ब्लू कलर की बाउंड्री के अंदर जो आपको रीजन नजर आ रहा है, this is going to represent axoneme, and यहाँ पर जो क्रीम कलर की आपको बाउंड्री नजर आ रही है, this is the plasma membrane. So इनके पास सेंट्रल कोर होता है कॉल्ड एक्सोनीम जो कि कवर्ड होता है बाय the plasma membrane, और अंदर आपको नजर आते हैं कुछ माइक्रोट्यूब्यूल्स जो कि रन कर रहे हैं parallel to the long axis of the flagella और the Cilia. Okay, तो आइए बच्चों अब हम ध्यान से देख लेते हैं the arrangement of the microtubules inside the cilia and flagellas axoneme. तो याद है ना एक्सोनीम आपको जो सेंट्रल कोर रीजन होता था उसमें माइक्रोट्यूब्यूल्स मैंने बताया था वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के पैरेलल ऐसे रन कर रहे हैं। तो उनका जो अरेंजमेंट है अगर आप प्रॉपरली देखेंगे तो आपको एक ट्रांसवर्स सेक्शन में कुछ ऐसा नजर आएगा। तो देखिए आप अगर ध्यान से नोट करेंगे तो आपको इस पेरिफेरल रीजन में माइक्रोट्यूब्यूल्स के डबलेट नजर आएंगे। That means microtubules जो है, जो कि क्रॉस सेक्शन में सर्कुलर अपीयर होगा, उसका एक और आपको ऐसे सेगमेंट नजर आता है। That means there are going to be two microtubules together and ये रिप्रेजेंट कर रहा है एक माइक्रोट्यूब्यूल डबलेट को। तो this is a microtubule doublet जो कि सिर्फ और सिर्फ आपको पेरीफेरी में ही नजर आएगा। So they are going to be always present on the peripheral region, ठीक है। So this is representing one doublet. Okay, तो अगर आप काउंट करेंगे total you will find 1 2 3 4 5 6 7 8 and total 9 peripheral doublets of the microtubules. So periphery में आपको डबलेट्स नजर आ रही हैं कितनी, 9। और अगर सेंटर में आप देखेंगे तो सेंटर में आपको यहाँ पर दो माइक्रोट्यूब्यूल्स नजर आ रहे हैं जो कि सिंगली अरेंज्ड हैं, यानी कि यहाँ पर डबलेट्स नजर नहीं आएंगी। तो there are going to be present in singlets. तो ये सेंटर में जो आपको माइक्रोट्यूब्यूल नजर आते हैं they are called the central tubules. Okay, और ये प्रेजेंट हैं इन सिंगलेट्स। तो देखिए ये कितने हैं number, they are going to be 2, so 1 and 2। तो इस टाइप के अरेंजमेंट को हम कहते हैं 9 प्लस 2 एरे। देखिए 9 पेरिफेरल एंड 2 सेंट्रल जो ट्यूब्यूल्स हैं they are going to form the axoneme of the cilia और फ्लैजेला। तो ये कहलाता है the 9 plus 2 array. अब आप एक चीज और ध्यान दीजिए, ये जो सेंट्रल ट्यूब्यूल्स हैं ये आपस में कनेक्टेड होते हैं by a structure called the central bridge. तो इसे हम बुलाते हैं the central bridge. Okay, और एक और चीज अगर आप नोट करेंगे, ये जो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं ये एनक्लोज्ड हैं विद इन अ शीथ। इस शीथ को हम बुलाते हैं the central sheath, ठीक है। तो this is the central sheath. Okay, अब आप एक और चीज नोट कीजिए, ये जो सेंट्रल शीथ है ना, ये इन पेरिफेरल ट्यूब्यूल के एक माइक्रोट्यूब्यूल से कनेक्टेड है। देखिए ये अगर एक पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल का क्या है, डबलेट है, जिसका कि एक माइक्रोट्यूब्यूल कनेक्टेड है विद this sheath, the central sheath by this you know spoke like structure. तो जैसे एक, तो एक स्पोक होती है ना, आपकी तीली नजर आती है, माचिस की तीली भी देख सकते हो। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है it is arranged in a radial manner, यानी कि अलोंग द रेडियाई, देखो आपको पूरे सर्कुलर फैशन में अरेंज नजर आ रहे हैं। So we call such structures as the radial spokes, ठीक है। तो they are the radial spokes. So radial spokes क्या कर रहे हैं, पेरिफेरल डबलेट के एक माइक्रोट्यूब्यूल को इस सेंट्रल शीथ से कनेक्ट करके रख रहे हैं। So this is about it, ठीक है। एंड साथ ही साथ आप एक चीज और नोट करेंगे, ये जो पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स के आपको डबलेट नजर आ रहे हैं, ये आपस में भी कनेक्टेड होते हैं। देखिए यहाँ पर they are connected to each other, और ये जो कनेक्शंस होते हैं they are called the linkers. So ये आपस में कनेक्टेड होते हैं by linkers. So I hope all these things regarding the structure of the cilia and flagella is clear. तो मैंने आपको बताया जो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं वो कनेक्टेड होते हैं by the central bridges and ये एनक्लोज होते हैं बाय अ सेंट्रल शीथ, ठीक है। देन मैंने आपको बताया सेंट्रल शीथ जो होती है वो कनेक्टेड होती है to one of the tubule of the peripheral microtubules, right. और वो डबलेट के साथ, यानी कि उनमें से उस डबलेट के एक माइक्रोट्यूब्यूल से कनेक्टेड होती हैं by these radial spoke, okay. और साथ ही साथ जो पेरिफेरल ट्यूब्यूल्स हैं वो आपस में भी कनेक्टेड होते हैं by the linkers. So I hope all these things regarding the structure of cilia and flagella आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी, ओके। तो आइए बच्चों बिगिन करते हैं with our next cell organelle, that is the centrosome. तो Centrosome बेसिकली एक सेल ऑर्गेनल है जिनके अंदर आपको दो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं जिन्हें हम बुलाते हैं Centrioles, ओके। तो Centrioles जो हैं वो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर Centrosome के अंदर देखने को मिलेंगे और यूजुअली ये परपेंडिकुलर लाई करते हैं टू ईच अदर। तो देखिए अगर एक Centrosome को मैं रिप्रेजेंट करूं तो यहाँ पर आपको एक सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर कुछ ऐसा और दूसरा उसको परपेंडिकुलर देखने को मिलेगा। तो these two structures are going to represent the centrioles, okay. अब ये जो Centrioles हैं वो कुछ इस तरीके से आपको नजर आते हैं, ओके। तो यहाँ पर आप नोट करेंगे तो आपको ना बहुत सारे ऐसे माइक्रोट्यूब्यूल्स, अगेन जो माइक्रोट्यूब्यूल Cilia and Flagella बना रहे थे वैसे ही माइक्रोट्यूब्यूल्स यहाँ पर आपको इनका स्ट्रक्चर बनाते हुए भी, यानी कि सेंट्रियोल का स्ट्रक्चर बनाते हुए भी नजर आएंगे। तो ये जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स है ना ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं द माइक्रोट्यूब्यूल्स, ओके, जो कि यहाँ पर देखिए आपको ट्रिपलेट्स के फॉर्म में नजर आएंगे, ओके। तो इनका अरेंजमेंट होगा ट्रिपलेट्स में, okay. And one more important thing, यहाँ पर ये Centrioles के चारों तरफ आपको कुछ मटेरियल नजर आता है which is called the pericentriolar material, ठीक है। एंड ये जो सेंट्रियोल है इनका जो अरेंजमेंट है, इसका जो ऑर्गेनाइजेशन है, अगर आप ध्यान से देखेंगे it will look like a cart wheel. तो आइए इस कार्ट व्हील लाइक के ऑर्गेनाइजेशन को हम स्टडी करते हैं in detail in the next slide. तो आइए बच्चों डिस्कस करते हैं the arrangement of microtubules in the centrioles. तो देखिए जैसे कि आपने Cilia and Flagella का स्ट्रक्चर पढ़ा था, वहाँ आपने देखा था कि पेरीफेरी में अरेंज्ड आपको नजर आते थे 9 माइक्रोट्यूब्यूल्स के डबलेट्स, बट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे 9 माइक्रोट्यूब्यूल्स के ट्रिपलेट्स, because देखिए यहाँ पर 3 आपको माइक्रोट्यूब्यूल्स आपस में कनेक्टेड नजर आएँगे इस तरीके से टू फॉर्म अ ट्रिपलेट। सो ऐसे स्ट्रक्चर्स आपको टोटल देखने को मिलेंगे, how many? 9। तो देखिए यहाँ पर 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9, टोटल 9 पेरिफेरल माइक्रोट्यूब्यूल्स के ट्रिपलेट देखने को मिलते हैं आपको। तो there are 9 triplets of the peripheral microtubules जो कि आपस में देखिए कनेक्टेड हैं। तो यहाँ पर ये आपको कनेक्शंस नजर आ रहे हैं। So these are the connections, और इन कनेक्शंस को हम बुलाते हैं लिंकर्स, जैसे कि आपने देखा था in case of the Cilia and Flagella also, ठीक है। और एक डिफरेंस आपको यहाँ पर और नजर आएगा। देखिए डिफरेंस क्या आया, पहली चीज तो पेरिफेरल ट्यूब्यूल्स डबलेट्स में ही ट्रिपलेट्स में है। दूसरी चीज, वहाँ पर आपको सेंट्रल ट्यूब्यूल्स देखने को मिलते थे जो कि सिंगलेट्स होते थे, बट यहाँ पर आपको कोई भी सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल देखने को नहीं मिलेंगे। That means यहाँ पर आपको सेंटर में कोई ट्यूब्यूल देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो इस टाइप के अरेंजमेंट को हम बुलाते हैं 9 + 0 array, because 9 peripheral microtubule के ट्रिपलेट्स तो हैं, बट यहाँ पर सेंटर में कोई भी माइक्रोट्यूब्यूलर आपको स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिल रहा है। So we call it 9 + 0 array. और एक्चुअली में यहाँ पर जो सेंट्रल में आपको रीजन नजर आता है that is the proteinaceous structure called the hub. Okay, तो ये बेसिकली है सेंट्रल हब, ठीक है। तो सेंट्रल हब क्या है? एक प्रोटीनेशियस रिजिड स्ट्रक्चर है जो कि आपको proximal region of the centriole में देखने को मिलता है, ठीक है, ठीक है। Then अगर हम बात करते हैं हब की, तो हब जो है वो अगेन जैसे कि वहाँ याद है आपको, वहाँ पर Cilia and Flagella के केस में जो सेंट्रल माइक्रोट्यूब्यूल्स थे वो सराउंडेड होते थे बाय the central sheath, जो कि कनेक्टेड होते थे with the with one of the microtubule of the doublet by a radial spoke. Similarly ये जो सेंट्रल हब है ना, ये भी आपको एक एक you know in triplet की एक एक माइक्रोट्यूब्यूल से कनेक्टेड नजर आएगा बाय these radial spokes. तो यहाँ पर भी आपको रेडियल स्पोक्स देखने को मिलेंगी। That means ये भी आपस में कनेक्टेड है। So hub is connected to the peripheral triplets by the radial spokes, जो कि अगेन बनती हैं प्रोटीन्स की। That means hub भी प्रोटीनेशियस है और जो उनको कनेक्ट करने वाले आपको रेडियल स्पोक्स नजर आ रहे हैं वो भी प्रोटीनेशियस हैं, ठीक है। और इंपॉर्टेंटली मैंने आपको इनका फंक्शन बताया ही था कि Centrioles जो हैं, you know they are going to form the basal body of the Cilia और Flagella. मैंने आपको बोला था ना, जो Cilia और Flagella का बेसल रीजन होता था वो सेंट्रियोल लाइक होता था। उसका जो अरेंजमेंट होगा यानी कि वो बेसल रीजन में वो होगा 9 + 0 एरे, ओके। और इस बेसल रीजन से ऊपर वाला रीजन जो फिलामेंट वाला रीजन था वो शो करता है 9 + 2 एरे, ठीक है। तो ये डिफरेंस आपको याद रखना है, ओके। एंड साथ ही साथ सेंट्रियोल से Cell division के टाइम पे आपको कुछ फाइबर्स इनिशिएट होते हुए नजर आते हैं जो कि क्रोमोसोम से बाइंड होते हैं, which are called spindle fibres. तो वो स्पिंडल फाइबर्स भी Centrioles से ही फॉर्म होते हैं, तो वहां पर भी आपको माइक्रोट्यूबुलर अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। तो याद रखिए कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स में आपको माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं वो पार्ट बनाते हुए नजर आ रहे थे, तो Cilia and Flagella, साथ ही साथ स्पिंडल फाइबर्स, इन सभी में आपको माइक्रोट्यूब्यूल्स जो हैं फॉर्म करते हुए नजर आ रहे हैं, दी Cytoskeleton. ओके, तो आइए बच्चों बिगिन करते हैं with our next cell organelle which is the nucleus. तो Nucleus जो कि एक बहुत ही प्रोमिनेंट रीजन बनता है inside the cytoplasm of a cell. So nucleus जो है उसकी डिस्कवरी का credit goes to Robert Brown, जिन्होंने 1831 में डिस्कवर किया था nucleus in the cells of an orchid. ठीक है, सो देखिए यहाँ पर एक और साइंटिस्ट का आप कंट्रीब्यूशन देख सकते हैं, फ्लेमिंग, जो कि आपके सामने यहाँ पर इस फिगर में दे रखे हैं। So he is Robert Brown and he is sir Fleming, Walter Fleming. इन्होंने Nucleus का वो पार्ट जो कि एक बेसिक डाई से स्टेन हो जाता है उसको नाम दिया chromatin, because chroma means colour, and यहाँ पर वो स्ट्रक्चर जो कि उस कलर को you know pickup कर लेता है फ्रॉम the die, उनको नाम दिया क्रोमैटिन बाय फ्लेमिंग। ठीक है, वॉल्टर फ्लेमिंग ने। ओके, और Nucleus जो है वो जनरली अगर आप इसका स्ट्रक्चर देखते हैं तो वो जनरली आपको स्फेरिकल या ओवल शेप में ही नजर आता है, राइट। तो एक जब भी आप हमेशा एक Nucleus को रिप्रेजेंट करते हैं inside a cell, we always draw it in a spherical और एन ओवल मैनर। ठीक है, तो आइए अब हम कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिगार्डिंग Nucleus को डिस्कस कर लेते हैं। तो आइए बच्चों डिस्कस करते हैं about the occurrence of the nucleus. तो Nucleus बेसिकली किसी भी सेल का एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, यानी कि हर सेल में आपको Nucleus तो देखने को मिलेगा ही, बट कुछ ऐसे भी सेल्स हैं जहां पर आपको ई न्यूक्लिएट कंडीशन देखने को मिलती है, that means nucleus is absent. तो आपको ये कंडीशन देखने को मिलेगी in case of mature mammalian RBCs and the sieve tube cells, okay, in case of the vascular plants. तो देखिए जो मैच्योर मैमेलियन आरबीसीज हैं, ओके, तो ये आरबीसीज जब मैच्योर हो जाती हैं in case of mammals, so इनका जो Nucleus होता है वो you know disappear हो जाता है। सो यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगा Nucleus. साथ ही साथ ये जो सीव ट्यूब सेल्स हैं इनमें भी आपको नजर नहीं आता है एक Nucleus. ओके, तो these are sieve tube cells. तो इनकी एक्टिविटी को रेगुलेट करने का काम करते हैं these companion cells. Okay, तो यहां पर ये जो कंपेनियन सेल्स हैं उनका Nucleus जो है वो इनकी एक्टिविटी को रेगुलेट करेगा। याद है ना, ये सब हमने डिस्कस कर लिया है अपने एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स वाले चैप्टर में। ठीक है, नाउ अगर हम देखते हैं Nucleus के पार्ट्स को, तो Nucleus के बेसिकली चार पार्ट्स होते हैं, that is nuclear envelope, nucleoplasm, chromatin fibres और क्रोमैटिन मटेरियल और द न्यूक्लियोलस। सो यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर्स हैं मैं आपको एक रफली ना डायग्रामेटिक व्यू से समझा देता हूँ। सो Nucleus का जो आपको बाउंड्री नजर आएगा वो कुछ इस तरीके से नजर आता है, समथिंग लाइक this.
Okay, तो आप देखोगे यहाँ पर आपको दो मेम्ब्रेन नजर आ रही हैं, one is the outer membrane and the other is the inner membrane, ठीक है। और ये जो आउटर और इनर मेम्ब्रेन है they together form the nuclear envelope. तो आप देखेंगे ये जो आउटर और इनर मेम्ब्रेन है ना, ये कुछ पॉइंट्स पे आके देखिए फ्यूज कर रही हैं। तो जिन पॉइंट्स पे ये फ्यूज कर रही हैं उन पॉइंट्स के बगल में आपको एक स्पेस नजर आ रही है which is called the nuclear pore. Okay, so यहाँ पर आपको न्यूक्लियर पोर्स नजर आएंगे, ठीक है, in case of the nucleus. अब इस Nucleus के एनवेलप के अंदर आपको कुछ jelly like you know substance filled up नजर आता है, जिसमें कि आपको एक डेंस you know reason नजर आएगा which is called the nucleolus, वो सस्पेंडेड नजर आता है। तो this is the nucleolus. And then यहां ये जो जेली लाइक सब्सटेंस आपको फिल्ड अप नजर आ रहा है that is called nucleoplasm. इसमें आपको कुछ ऐसे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स भी फ्लोट करते हुए नजर आएंगे। तो ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है they represent the chromatin material. So यहां पर आपको क्रोमैटिन मटेरियल का भी प्रेजेंस नजर आएगा, ठीक है। सो ये चारों स्ट्रक्चर्स किस तरीके से एक Nucleus के अंदर प्रेजेंट है वो मैंने आपको बता दिया है। अब हम एक एक करके इन सारे स्ट्रक्चर्स को भी डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। तो आइए बच्चों डिस्कस करते हैं the very first structure of the nucleus, that is the nuclear envelope. तो न्यूक्लियर एनवेलप के बारे में मैंने आपको बताया ही था कि ये दो मेम्ब्रेन से बना हुआ स्ट्रक्चर है। So that means it is a double layered membrane और आपको देखने को मिलेगी over here outer and inner membrane. So यहाँ पर आपको आउटर मेम्ब्रेन और इनर मेम्ब्रेन देखने को मिलती है, ठीक है। तो देखिए ये जो आउटर मेम्ब्रेन है, आपने देखा हुआ भी है कि आउटर मेम्ब्रेन यूजुअली कंटिन्यूअस होती है विद दी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो अक्सर ही आपको ना ये जो आउटर मेम्ब्रेन जा रही है ये कंटिन्यूअस नजर आएगी with the endoplasmic reticulum, something like this, isn't it? तो outer membrane usually continuation show करेगी। One point. Another important thing is कि यहां पर जो दो मेम्ब्रेन के बीच में स्पेस प्रेजेंट होती है, it means ये आउटर और इनर मेम्ब्रेन के बीच की जो स्पेस आपको देखने को मिलेगी that is called perinuclear space. So perinuclear space क्या है? दो मेम्ब्रेन्स के बीच में जो स्पेस आपको देखने को मिलती है that is the perinuclear space. Okay, और मैंने आपको बताया था ये जो दो मेम्ब्रेन्स होती हैं वो कंटिन्यूअस नहीं है, यानी कि न्यूक्लियर एनवेलप कंप्लीटली कंटिन्यूअस नहीं है, because ये दो मेम्ब्रेन आपस में कुछ पॉइंट्स पे फ्यूज कर जाती हैं और वहां पर डेवलपमेंट होता है of pores which are called the न्यूक्लियर पोर्स। और ये जो न्यूक्लियर पोर्स हैं इनके अक्रॉस सब्सटेंसेस का you know एक तरह से एक्सचेंज होता है। तो that means यहाँ अगर इस Nucleus से बाहर साइटोप्लाज्म में किसी प्रोटीन या आरएनए को जाना है या बाहर से अंदर आना है तो that can take place in both directions. तो इसका मतलब आप यहाँ से Nucleus जो है वो आरएनए और प्रोटीन्स को बाहर भेज भी सकता है और साइटोप्लाज्म से अंदर ले भी सकता है। So they help in the exchange of material between the nucleus and the cytoplasm. So this is one of their important function of the nuclear pores. ठीक है, then अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट स्ट्रक्चर की जो कि आपको Nucleus में देखने को मिलता है, that is nucleoplasm. सो मैंने आपको बताया था न्यूक्लियोप्लाज्म जो है वो जेली लाइक सब्सटेंस है जो कि फिल्ड होता है इनसाइड the Nucleus और इस मेम्ब्रेन के अंदर। That means यहाँ पर आपको कुछ और भी स्ट्रक्चर्स फ्लोट करते हुए नजर आएंगे इस जेली लाइक सब्सटेंस में। तो यहाँ पर आपको जो दो स्ट्रक्चर्स फ्लोट करते हुए या सस्पेंडेड नजर आते हैं, that is one is the chromatin material और साथ ही साथ आपको एक डेंस रीजन नजर आता है which is called the nucleolus. So I hope ये दो स्ट्रक्चर्स रिगार्डिंग the Nucleus आपको क्लियर हुए होंगे। अब हम देखते हैं द नेक्स्ट स्ट्रक्चर। तो आइए बच्चों डिस्कस करते हैं the next nuclear structure which is the nucleolus. So nucleolus basically क्या है, मैंने आपको बताया था ये डेंस स्फेरिकल रीजन है जो कि न्यूक्लियोप्लाज्म में आपको देखने को मिलेगा। तो न्यूक्लियोप्लाज्म में आपको ये जो डेंस स्फेरिकल रीजन नजर आता है ना, this is going to represent the nucleolus. So this is what is nucleolus. ठीक है, तो ये जो न्यूक्लियोलस है इसकी क्या खासियत है? तो पहली चीज, ये किसी भी मेम्ब्रेन से बाउंड नहीं होता है। That means ये एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि नॉन मेम्ब्रेन बाउंड है। ठीक है, तो one important point. Another important point, ये आपको देखने को कब मिलेगा ज्यादा प्रोमिनेंटली? तो ये आपको ज्यादा प्रोमिनेंटली देखने को मिलता है उन सेल्स में जो कि डिवाइड नहीं कर रहे हैं। That means non dividing cells में ये आपको ज्यादा प्रोमिनेंटली अपीयर करेगा और साथ ही साथ ये आपको ज्यादा बड़ा यानी कि लार्जर और मोर नंबर अपीयर करता हुआ नजर आता है उन सेल्स में जो कि एक्टिवली इन्वॉल्व हैं प्रोटीन सिंथेसिस में। तो जो सेल्स प्रोटीन सिंथेसिस में डायरेक्टली इन्वॉल्व हैं उनका न्यूक्लियोलस बड़ा भी होगा और ज्यादा भी होगा इन नंबर। ठीक है, so this is another important point. और ये वो साइट है जहां पर आपको आर आर एन ए का सिंथेसिस देखने को मिलेगा, that is ribosomal RNA का फॉर्मेशन यहाँ देखने को मिलता है। एंड यही वो साइट है जहां पर Ribosomes भी फॉर्म होते हैं, because Ribosomes के बारे में मैंने आपको बताया था दे वर राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन्स, यानी कि ये राइबोन्यूक्लिक एसिड यानी कि आरएनए जो कि स्पेसिफिकली है आरआरएनए और प्रोटीन्स का you know एक तरह से कॉम्बिनेशन से बनता है। सो Ribosomes और आरआरएनए के synthesis is involve with the nucleolus. Okay, तो आइए बच्चों अब हम डिस्कस करते हैं the next component of the nucleus, that is the chromatin material. तो क्रोमैटिन मटेरियल बेसिकली क्या है, ये एक नेटवर्क होता है ऑफ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स जो कि होता है न्यूक्लियोप्रोटीनेशियस, यानी कि ये एक कॉम्प्लेक्स है जो कि न्यूक्लिक एसिड जो कि है डीएनए। ओके, सो यहाँ पर इस केस में डीएनए प्रोटीन्स के साथ एसोसिएट करके कॉम्प्लेक्स फॉर्म करता है which is called the chromatin material. और यहाँ पर जो कंपोनेंट्स आपको देखने को मिलेंगे तो उसमें ऑब्वियसली डीएनए होगा और प्रोटीन्स आपको दो टाइप के देखने को मिलेंगे एसोसिएशन में। That is firstly DNA का डायरेक्ट एसोसिएशन होता है कुछ बेसिक प्रोटीन्स के साथ जिन्हें हम बुलाते हैं हिस्टोन प्रोटीन्स, और कुछ नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स भी आपको देखने को मिलेंगे and there would be some RNA. So यहाँ पर आप नोट करेंगे what happens is ये इनिशियली आपको न्यूक्लियर प्लाज्म में थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में you know आपको नजर आते हैं, बट ड्यूरिंग cell division ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हैं ये कंडेंस कर जाते हैं, ये सुपर कंडेंस करेंगे to form rod like structures called the chromosomes. तो देखिए इनका जो ऑर्गेनाइजेशन है ना वो बेसिकली आप क्लास 12 के एक चैप्टर में जिसका नाम है मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस वहां स्टडी करेंगे, बट आप इसका एक जनरल ओवरव्यू ले सकते हैं कि you know एक लॉन्ग स्ट्रेच ऑफ डीएनए कुछ प्रोटीन के साथ इस तरीके से एसोसिएट करेगा जिन्हें हम बुलाते हैं दी हिस्टोन प्रोटीन्स। सो ये जो हिस्टोन प्रोटीन्स हैं इन पे डीएनए रैप करता है एंड then ये जो कॉम्प्लेक्स बनता है we call it nucleosome. और ये न्यूक्लियोसोम्स भी आपस में क्या करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं in a regular fashion to form a super coiled structure, और फाइनली वो कॉइल्ड स्ट्रक्चर भी आपस में और ज्यादा कॉइल हो जाते हैं to form these rod shaped structures called the chromosomes. So chromosomes का यानी कि ये, ये आपका जो you know chromatin material था उसका एक तरह से कंडेंसेशन होके रॉड शेप्ड क्रोमोसोम का फॉर्मेशन होना would be seen during the cell division. Okay, so ये पॉइंट्स भी आप याद रखिएगा। तो बच्चों मैंने आपको जैसा कि बताया था कि क्रोमैटिन फाइबर्स जो हैं वो आपस में बहुत ज़्यादा कंडेंस होने के बाद सुपर कॉइलिंग करते हैं और फॉर्म करते हैं the structure of a chromosome. So chromosome देखिए आप यहाँ पर डुप्लीकेटेड फॉर्म में नजर आ रहा है, जहां पर आप देखिए कितने सारे क्रोमैटिन फाइबर्स जो हैं आपस में एक दूसरे के ऊपर कॉइल है to form this rod shaped structure. तो देखेंगे आप यहाँ पर ये जो डुप्लीकेटेड क्रोमोसोम्स के आपको पार्ट्स नजर आ रहे हैं, they are called sister chromatid. तो this is one sister chromatid और ये दूसरी सिस्टर क्रोमैटिड है। ओके, और ये आपस में फिक्स्ड है, जॉइंट है at a region called the you know centromere. तो सेंट्रोमियर जो आप रीजन देखेंगे ना वहां पर आपको कुछ कॉन्स्ट्रिक्शन नजर आएगी। तो अगर मैं इसको ऐसे रिप्रेजेंट करूं तो सपोज this is how आपको नजर आएगा that region of constriction. तो देखिए ये जो दो क्रोमोसोम्स हैं, आई मीन सॉरी दो सिस्टर क्रोमैटिड्स हैं, ये जॉइंट हो रहे हैं एक रीजन में जहां पर आपको अंदर की तरफ ऐसी डिप्रेशन नजर आ रही है। सो ये डिप्रेस्ड रीजन रिप्रेजेंट करता है द प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन, और इस डिप्रेस्ड रीजन को हम बुलाते हैं दी सेंट्रोमियर। और इन सेंट्रोमियर के साइड में आपको कुछ ऐसे डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर्स देखने को मिलेंगे। तो ये जो डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलते हैं they are called the kinetochores. So they are kinetochores. और ये जो सेंट्रल रीजन है डिप्रेशन का which is called the Centromere.
I hope आपको समझ में आया होगा। तो सेंट्रोमियर वो प्राइमरी कंस्ट्रक्शन है जहां पर दो सिस्टर क्रोमेटिड्स आपस में आके ज्वाइन होती हैं, और काइनेटोकोर्स वो डिस्क लाइक स्ट्रक्चर्स हैं जो कि साइड्स में प्रेजेंट होते हैं ऑफ द सेंट्रोमियर, जो कि एक्चुअली साइट होते हैं of the attachment of the spindle fibres during cell division. तो जब cell division हो रही होती है ना और स्पिंडल फाइबर्स अराइज करते हैं फ्रॉम द Centriole, वो जाके अटैच होते हैं टू these plates only, जिनको हम बुलाते हैं काइनेटोकोर्स। ओके, और इस तरीके से स्पिंडल फाइबर का अटैचमेंट देखा जाता है विद द क्रोमोसोम। सो यहाँ पर जो काइनेटोकोर्स है, प्लीज आप इसको कंफ्यूज मत होइएगा विद these काइनेटोसोम्स जो कि हमने पढ़े थे in case of the you know Cilia and Flagella, जो उनकी बेसल बॉडी को हम बुलाते हैं। तो बेसल बॉडी को हम बुलाते थे काइनेटोसोम, बट यहाँ क्रोमोसोम के केस में आपको देखने को मिलते हैं kinetochores which are disc shaped structures. I hope ये सारी चीज़ आपको क्लियर हुई होंगी। तो सेंट्रोमियर आप याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है because ये बेसिस बनता है of the classification of various type of chromosomes based on the position of the centromere. तो you know centromere की पोजीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो किस पोजीशन पे प्रेजेंट होगा वो डिटरमिन करेगा कि कौन सा टाइप का क्रोमोसोम हम स्टडी कर रहे हैं। ओके, तो आइए बच्चों अब हम डिस्कस करते हैं the various type of chromosomes. और ये क्रोमोसोम्स का जो डिवीजन हुआ है ये एक्चुअली बेस्ड है on the position of the centromere. So it is based on position of centromere. ठीक है, तो देखिए यहां पर आप देखिए पहली कंडीशन, तो पहली कंडीशन में आपको जो सेंट्रोमियर की पोजीशन नजर आ रही है that is right at the tip. तो इसका मतलब जो पोजीशन ऑक्यूपाई कर रहा है this type of chromosome would be a terminal position. Okay, so ऐसा क्रोमोसोम जहां पर सेंट्रोमियर टर्मिनल एंड पे प्रेजेंट है we call them telocentric. That means ऐसा सेंट्रोमियर जो कि टीलो या फिर टर्मिनल एंड पे प्रेजेंट है। Then अगर हम बात करें कि मान लीजिए ये जो आपको you know centromere है वो अराइज करता हुआ नजर आ रहा है एट अ रीजन जो कि नियर है to the end but exactly at the end नहीं है। तो यहां पर आप देखेंगे कि ये जो सेंट्रोमियर है it is just near to the end, और ऐसे टाइप के क्रोमोसोम को we call acrocentric. तो ऐसे में आपको एक आर्म जो है वो बहुत छोटा नजर आएगा ऑफ the chromosome, while जो दूसरा आर्म है वो बहुत बड़ा नजर आता है। ठीक है, ओके। Then अगर आप देखेंगे एक ऐसी कंडीशन जहां पर जो सेंट्रोमियर है ना वो you know centre के बहुत क्लोज है, एग्जैक्टली एट the centre नहीं है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर वो सेंटर के क्लोज है तो वहां पर आपको दो आर्म्स जो बनते नजर आएंगे। तो ये जो एक आर्म है सिस्टर क्रोमेटिड का वो रिलेटिवली थोड़ा सा छोटा है then this longer arm of this sister chromatid. तो देखिए इस सिस्टर क्रोमेटिड के दो आर्म्स में स्लाइट डिफरेंस है, तो एक आर्म स्लाइटली छोटा होगा, एक स्लाइटली बड़ा होगा। ऐसा टाइप का जो आपको क्रोमोसोम नजर आता है, we call it sub metacentric, because यहाँ पर जो पोजीशन है सेंट्रोमियर की वो एग्जैक्टली सेंटर पे नहीं है, it is near to the centre. तो यहाँ पर जो दो आर्म्स नजर आ रहे हैं उनमें से एक आर्म शॉर्टर है और शॉर्टर आर्म को हम बुलाते हैं पी आर्म। तो पी यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है पेटाइट, because petite का मतलब होता है शॉर्ट, और जो दूसरा आर्म है वो है द क्यू आर्म, ठीक है। So P arm is the shorter arm and the Q arm is the longer arm. और लास्टली वो क्रोमोसोम जहां पर centromere exactly at the centre है, तो इससे क्या होगा, जो आपके दोनों सिस्टर क्रोमेटिड्स के दोनों आर्म्स प्रेजेंट हैं वो दोनों के दोनों इक्वल इन लेंथ होंगे। तो इस सिस्टर क्रोमेटिड के दोनों आर्म्स भी इक्वल लेंथ के हैं और इस सिस्टर क्रोमेटिड के ये दोनों आर्म्स भी इक्वल लेंथ के हैं। तो that means ऐसा वाला जो आपको क्रोमोसोम देखने को मिलेगा जहां पर एग्जैक्टली सेंटर पे प्रेजेंट है centromere, we call it metacentric, ठीक है। तो चार टाइप के क्रोमोसोम्स हम यहाँ पर पढ़ते हैं based on the position of the centromere. I hope ये आपको अच्छे से समझ आए होंगे। तो आइए बच्चों अब हम बिगिन करते हैं with the next type of cell structures जो कि आपको सेल्स में देखने को मिलेंगे, that is Microbodies. तो Microbodies बेसिकली कुछ बहुत ही माइन्यूट यानी कि बहुत ही टाइनी सिंगल मेम्ब्रेन से बाउंड वेसिकल्स देखने को मिलती हैं जो कि प्लांट्स और एनिमल सेल्स दोनों में देखने को मिलेंगी। तो ये तीन कैटेगरीज में हम इनको डिवाइड कर देते हैं। तो तीन टाइप की Microbodies जो हैं, one is spherosomes, the other is peroxisomes and the third one is the glyoxysomes. तो स्फीरोसोम जो हैं वो आपको सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल्स में देखने को मिलती हैं और ये अराइज करती हैं फ्रॉम द एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और इनका काम होता है to help in lipid metabolism, यानी कि लिपिड की सिंथेसिस एंड स्टोरेज में इनका डायरेक्ट रोल है। एंड ये कंटेन करते हैं अपने अंदर कुछ हाइड्रोलाइटिक एंजाइम जिन्हें हम हाइड्रोलेजेस कहते हैं, और वो प्रोटीएजेस हो सकते हैं, एमाइलेजेस एंड लाइपेजेस ऑल्सो। तो यानी कि ये स्टार्च को डिग्रेड कर सकते हैं, प्रोटीन्स को डिग्रेड कर सकते हैं और लिपिड्स को भी डिग्रेड कर सकते हैं। So this is all about the spherosomes. आइए देखते हैं परऑक्सीसोम्स को। तो बच्चों नेक्स्ट टाइप की जो आपको माइक्रोबॉडी देखने को मिलेगी that is peroxisomes. तो परऑक्सीसोम्स आपको अबंडेंटली देखने को मिलते हैं in case of kidney and the liver cells and साथ ही साथ लीफ के जो पैरेन्काइमा सेल्स हैं वहां पर भी। सो, ये बेसिकली कंटेन करते हैं अपने अंदर दो एंजाइम्स जिनका नाम है पेरोक्सीडेज एंड कैटलेज। तो एज द नेम सजेस्ट इनकी एक्टिविटीज देखिए। पेरोक्सीडेज क्या करता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड जैसे कि सपोज अमाइनो एसिड हो गए या फिर यूरिक एसिड हो गया, ठीक है, तो इनको कन्वर्ट कर देते हैं इनटू हाइड्रोजन परऑक्साइड। सो ये इनको कन्वर्ट कर देते हैं into hydrogen peroxide. Which enzyme? That is peroxidase. Okay, now ये परऑक्सीडेज ने इसको कन्वर्ट कर दिया इनटू हाइड्रोजन परऑक्साइड, जो कि एक्चुअली होती है टॉक्सिक। तो अगर ये एक्यूमुलेट होती रही तो फिर सेल के लिए ये डेंजरस है। सो, इस हाइड्रोजन परऑक्साइड को फर्दर एक एंजाइम जिसका नाम है कैटलेज, वो फर्दर ब्रेक डाउन कर देता है into water and oxygen. That means now this is no longer a toxic material. इसका मतलब अब ये वाटर और ऑक्सीजन जो दोनों की दोनों न्यूट्रल हैं और हेल्पफुल हैं फॉर द प्लांट सेल और द एनिमल सेल, ये उसमें कन्वर्ट हो जाते हैं। सो दैट मीन्स दो एंजाइम जो कि परऑक्सीडेज एंड कैटालेज हैं वो यहाँ पर प्रेजेंट होंगे। तो परऑक्सीडेज कैटालाइज करेगा कन्वर्जन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड जैसे कि uric acid and amino acids into the hydrogen peroxide जो कि टॉक्सिक है, और catalase further in hydrogen peroxide को ब्रेक कर देता है into water and oxygen. And peroxisome का ज़्यादातर इन्वॉल्वमेंट आपको प्लांट्स के केस में देखने को मिलता है in a process called the photo respiration. तो फोटो रेस्पिरेशन को हम डिटेल में स्टडी करेंगे when we'll take up the chapter photosynthesis in higher plants. Okay, so let's move on to our next type of microbody, that is glyoxysomes. तो आइए बच्चों, अब हम फाइनली डिस्कस कर लेते हैं the last topic for today's video, that is the glyoxysome, जो कि अगेन एक टाइप की माइक्रोबॉडी है और ये आपको सिर्फ और सिर्फ प्लांट सेल्स में देखने को मिलती है, और खास करके उन सीड्स जो कि फैटी सीड्स होते हैं उनके सेल्स में देखने को मिलती हैं। तो कुछ फैटी सीड्स जैसे कि कैस्टर सीड्स, ग्राउंडनट सीड्स, उनमें आपको ये यू नो ग्लायोक्सीसोम ज़्यादातर देखने को मिलेंगे और ये फैट्स के बीटा ऑक्सीडेशन में हेल्प करते हैं। तो their function is the beta oxidation of fats. And साथ ही साथ इनके अंदर एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं फॉर द ग्लायोक्सिलेट साइकिल। तो ये एक ऐसी साइकिल है जहां पर कार्बोहाइड्रेट का सिंथेसिस आपको देखने को मिलता है by a metabolic process. So glyoxylate cycle के एंजाइम्स भी आपको देखने को मिलेंगे in the glyoxysome. I hope that is clear. तो बच्चों, इसी के साथ फिनिश होता है हमारा chapter cell the unit of life. I hope इस चैप्टर से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स आप सभी को अच्छे से समझ आए होंगे। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन आप अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए और जैसा कि आप सभी जानते हैं, LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।